Hey all and good evening to everyone. Welcome back to my YouTube channel. This is Himani Joshi from Haldwani, Uttarakhand. इस वीडियो में आपको बहुत सारे आपके डाउट्स क्लियर होने वाले हैं regarding to second counselling and बहुत सारे स्टूडेंट के क्वेश्चन सेम थे कि सेकंड राउंड काउंसलिंग के रिगार्डिंग, तो वो इस वीडियो में क्लियर होने वाले हैं। बेसिकली ये वीडियो होने वाली है आपकी कि सेकंड राउंड काउंसलिंग कंडक्ट होने से पहले कौन कौन से पॉइंट्स आपको आपके माइंड पे रहने चाहिए और रिमेंबर रहने चाहिए। तो please don't skip the video, otherwise lack of information होने की वजह से आप आ, कुछ ना कुछ गलत कर देंगे। जो यहाँ पे स्टूडेंट्स थे वो मेरे से क्वेश्चन कर रहे थे, दी अगर हमने फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर लिया है और अगर हम सेकंड राउंड काउंसलिंग में दोबारा पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो क्या हमें फ़ीस देनी होगी? तो मैं यहाँ सबको बता दूँ, आपको फ़ीस नहीं देनी होगी, ठीक है। अगर मैं इसको थोड़ा अच्छे से आपको और समझाऊँ, लाइक जैसे फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में उन सभी लोगों ने पार्टिसिपेट किया और उनको उनके मनपसंद की सीट नहीं मिली, या फिर किसी को तो गवर्नमेंट सीट मिली ही नहीं, या फिर किसी को अगर गवर्नमेंट सीट मिली तो उसको उसके मनपसंद की नहीं मिली। अब वो सेकेंड राउंड काउंसलिंग में फिर से काउंसलिंग कराना चाहता है वो बच्चा और अच्छा कॉलेज लेना चाहता है, या फिर जिसको कोई भी गवर्नमेंट सीट नहीं मिली फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में, वो दोबारा काउंसलिंग करवाना चाहता है इसी होप में कि अब उसे कोई गवर्नमेंट सीट मिल जाए, तो उसको सेकंड राउंड काउंसलिंग में कोई फीस नहीं पे करनी पड़ेगी। उसकी सेकंड राउंड काउंसलिंग यहाँ पर क्या होने वाली है, फ्री होने वाली है। तो डाउट नंबर वन यहाँ पर ये सबका क्लियर हो गया होगा। एंड सेकंड डाउट जो यहाँ पर था, ठीक है, कि फर्स्ट राउंड में जिन्होंने पार्टिसिपेट कर लिया है, जिन्होंने फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर लिया है, बट उनको या तो कोई गवर्नमेंट सीट नहीं मिली है या फिर उनका जो कोई मनपसंद का कॉलेज नहीं मिला है, तो सेकंड राउंड काउंसलिंग में उनको क्या फिर से रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा? जी हाँ, आपको दोबारा से अपना पंजीकरण वहाँ पर जाकर करवाना पड़ेगा, बट आपको वहाँ पर फीस नहीं देनी पड़ी होगी, फीस नहीं देनी होगी, बट आपको अपनी जो कॉलेज की चॉइस फिलिंग है वो आपको दोबारा से करानी होगी, ठीक है। मतलब आप जैसे आपने फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में पूरी प्रोसेस की थी, वही आप सेकंड राउंड काउंसलिंग में भी करोगे। आपको फीस नहीं देनी पड़ेगी क्योंकि आप ऑलरेडी फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में दे चुके हो, बट आपका प्रोसेस वही रहेगा, सेम चीज़ आपको करनी होगी। और कॉलेज की जो चॉइस फिलिंग है, कौन सा कॉलेज आपको ऊपर डालना, कौन सा नीचे, कौन सा बेस्ट है, कौन सा वर्स्ट है, उसके अकॉर्डिंग मतलब ये सब चीज़ें आपको दोबारा से वही प्रोसेस रहने वाला है, बट यहाँ पर आपकी बस फीस नहीं लगेगी। तो I hope ये डाउट भी आपका क्लियर हुआ होगा कि सेकेंड राउंड काउंसलिंग में कैसे आपको दोबारा से रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पर जो आ, आ, बच्चों का तीसरा वाला जो डाउट था कि दी यहाँ पर कितनी काउंसलिंग होंगी, एक काउंसलिंग होगी, दो होगी या फिर तीन होगी। तो मैं यहाँ पर आपको बता दूं, मोस्टली यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर दो काउंसलिंग कंडक्ट होगी, फर्स्ट राउंड और सेकेंड राउंड। फर्स्ट राउंड और सेकेंड राउंड में अगर सारी सीट्स भर जाती हैं तो ठीक है, अगर इसमें भी कुछ सीट्स लेफ्ट रह जाती हैं और बच जाती हैं तो एक मॉपअप राउंड होता है, इसमें अलग से फीस देनी पड़ती है, ठीक है। तो ये मॉपअप राउंड तब कराया जाता है जब फर्स्ट और सेकंड राउंड में क्या होता है, बच्चे काउंसलिंग कराने के बाद कॉलेज में एडमिशन तो ले लेते हैं बट कुछ रीजन से फिर उसमें आ नहीं पाते हैं, एडमिशन लेके क्लासेस ज्वाइन नहीं करते या फिर छोड़ देते हैं या फिर किसी और अलग अनदर कोर्स में चले जाते हैं, तो उनके द्वारा जो सीट से छोड़ी जाती है उनको भरने के लिए यहाँ पर मॉपअप राउंड करवाया जाता है और इसके रिगार्डिंग अलग से आपकी क्या जाती है, फीस जाती है। तो अब आपका ये तीसरा डाउट भी यहाँ पर क्लियर हुआ होगा, ठीक है। अब आता है उसके बाद आपका चौथा डाउट कि अगर हमारा अगर हमें फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में ऐसा कॉलेज मिल गया है जो हमको नहीं चाहिए था बट हम सेकेंड राउंड काउंसलिंग करवाना चाहते हैं और उसमें अपने मनपसंद का कॉलेज लेना चाहते हैं, तो फिर हमारी फीस ट्रांसफ़र कैसे होगी, डॉक्यूमेंट ट्रांसफ़र कैसे होंगे, ठीक है, क्या होंगे या फिर नहीं होंगे। तो मैं आपको इसकी पूरी यहाँ पर प्रोसेस बताती हूँ बच्चों। यहाँ पर क्या होगा, जैसे माना आपने फर्स्ट राउंड काउंसलिंग यहाँ पर कंडक्ट करवाई है और आपको कॉलेज मिल गया है कौन सा, अल्मोड़ा का या फिर कोई और कॉलेज मिल गया है, ठीक है, बट आपको चाहिए हल्द्वानी या फिर दून का कोई कॉलेज, तो बट फिर आप लोग क्या करोगे, ऐसा तो नहीं करोगे कि आपने सीट छोड़ दी होगी और आपने उसमें क्या करा होगा, एडमिशन तो ले लिया होगा आपने, बट अगर आपको सेकंड राउंड काउंसलिंग में क्या होता है, कोई और कॉलेज मिल जाता है जो कि आप चाहते हो, तो क्या होगा ना, जिस कॉलेज में आपने ऑलरेडी पहले से एडमिशन ले लिया है वहाँ से आपको आपकी जो फीस होगी वो रिफंडेबल हो जाएगी, बट वो लोग आपके दो हज़ार रुपये काट लिए जाएंगे, ठीक है। दो हज़ार रुपये काट के आपको आपकी बाकी की फ़ीस रिफंडेबल हो जाएगी और डॉक्यूमेंट भी रिफंड और डॉक्यूमेंट भी आपको दे दिए जाएंगे, जिससे आप दूसरे कॉलेज में ईजिली जाकर एडमिशन तो ले सकते हो, बट यहाँ पर आपको दो हज़ार रुपये का यहाँ पर क्या होने वाला है, थोड़ा घाटा होने वाला है, क्योंकि वो दो हज़ार रुपये आपके काट लेंगे। तो I hope ये भी आपका डाउट क्लियर हो गया होगा कि फीस ट्रांसफ़र या फिर डॉक्यूमेंट ट्रांसफ़र का यहाँ पर क्या मामला है, ठीक है। I hope इस वीडियो से आपके बहुत सारे डाउट्स क्लियर हुए होंगे। अगर फिर भी कुछ डाउट्स क्लियर नहीं हुए हैं प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं हर किसी का रिप्लाई यहाँ पे देने के लिए रेडी हूँ। अपना ध्यान रखिए, merry Christmas to all and ऐसे चैनल पर बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए या अपना ध्यान रखिए।